नोड़ा और दिल्ले के बीश कालिदनिकुंच के रास्ते से जुड़े हुई जो कि नोड़ा से कालिदनिकुंच का रास्ता एक बार फिर से बंद कर दिया गया नोड़ा के तरफ से पुलिस ने बैरिगेटिंग फिर से लगा दिये है कुछ देर के लिए रास्ता खोला गया था शाहिन बाग के प्रदर्शन के चलते कालेदिकुछ के पास में एक लेन रास्ते का एक लेन पिछले 69 दिनों से बंद है 15 दिसंबर से ये प्रदर्शन वहाँ पर चल रहा है जिसकी वज़े से लोगों को मुश्कुलों का सामना करना पड़ रहा है और यही वज़े है कि कालेदिकुछ के बजाए लोग D&D की तरफ से महरानी बाग से होते वे D&D फ्राइवे की तरफ से आने को मजबूर है परिशानिया लोगों के सामने हैं अगर आज कुछ देर के लिए नोड़ा से फरिदाबाद का रास्ता खोला गया पहले वेरिकेट्स हटाए गए उसके बाद वेरिकेट्स फिर से लगा दिये गए इसपर देखते हैं पुलिस की क्या है उनसे बात करेंगे जो ट्रैफिक पुलिस कर्मी यहां पर रात को भी सदेखा था कि यहां पर रात को भी वेरिकेट हटा आए थे पुलिस ने क्या देखा हमें यह आप जानते हो गए अपनी आपको से बात कर सकते हो मैं कुछ नहीं कह सकते हैं ट्रैफिक पुलिस कर्मी का यही कहना है कि जो काबडियों की गाड़ी थी इसलिए हमें इसलिए बरिकेट हटा दिया गया क्या इसलिए बढ़ पुछा गया कर्मी के सलसले में हमारे सीनियर से बात करो गेमरेमेन विवेक के साथ मैं बढ़ा दिक्सित आरनाइं टीवी उतर परदेश अब हमारे पीछे अभी कालिंदी कुंज रोड पर खड़े हुए हैं वेरिकेट्स आफ तौर पर देख सुकते हैं थोड़ी देर पहले यहां पर यह वेरिकेट्स हटा दिये गए थे पुलिस कर्मियों ने यह वेरिकेट्स हटाए थे यह कहकर कि यहां पर बहुत ज़्यादा ट्रैफिक बढ़ गया था इसलिए यह वेरिकेट्स हटा दिये गए थे एक तरफ रोड खोल दिया गया था कालिंदी कुंज जाने वाला फरीदाबाद के लिए अभी आप देख सकते हैं हमारे पीछे के वेरिकेट्स फिर से लगा दिये गए है हाला कि हमने इस मुद्धे पर अगर पुलिस कर्मियों से बात करने की कोशिश करी और जानने की कोशिश करी तो पुलिस वालों को साफ तोर पर यही कहना था कि यह इसलिए हटाया क्योंकि आप ट्रैफिक बहुत जादा बढ़ गया हाला कि अगर देखा जाए कि कल शाम को भी यह वेरिकेट्स हटा दिये गए थे पुलिस वालों ने अभी पुलिस वाली यह कह रहे हैं कि हम इसलिए हटा दिये गए थे यह वेरिकेट्स क्योंकि ट्रैफिक बहुत जादा हो गया और ड्राफिक को कम करने की वज़े से वेरिकेट्स को हटाना पड़ा अब देखने वाली बात ये है कि अब पुलिस इस पर क्या बात रखती है अपनी केमरमेन विविक के साथ मैं पड़ा दिक्षित आरनाई टीवी उत्तर प्रदेश